Tawa Matsya Sangh. कई बार विस्थापित लोग न्याय तथा संसाधनों पर नियंत्रण प्राप्त करने के लिए सहकारी समितियाँ बनाकर या संगठित होकर लड़ते हैं। मध्य प्रदेश में Tawa Matsya Sangh टीएमएस मछुआरों की सहकारी समितियों का एक ऐसा ही संघ है, जो एक मुद्दे पर संघर्ष कर रहा है। यह संगठन मुख्य रूप से विस्थापित लोगों के अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ रहा है। Tawa Matsya Sangh मछुआरों की सहकारी समितियों का एक संघ है। यह सतपुड़ा के जंगलों से विस्थापित लोगों के अधिकारों के लिए लड़ रहा है। छिंदवाड़ा ज़िले की महादेव पहाड़ियों से निकलने वाली तवा नदी होशंगाबाद में नर्मदा में मिलने बैतूल होती हुई आती है। तवा नदी पर उन्नीस सौ अट्ठावन में एक बाँध का निर्माण आरंभ हुआ था, जो 1978 में पूरा हुआ। जंगल के बड़े हिस्से के साथ ही बहुत सी कृषि भूमि भी बाँध में डूब गई, जिससे जंगल के निवासी अपना सब कुछ खो बैठे। उन्होंने उन्नीस सौ चौरानवे में उन ठेकेदारों के विरुद्ध आंदोलन आरंभ कर दिया, जिन्होंने भूमि प्राप्त की थी। Tawa Matsya Sangh के गठन के साथ ही विस्थापित मछुआरों एवं खेतीहर मजदूरों के आंदोलन ने धीरे धीरे गति पकड़ ली। उन्नीस सौ सत्तानवे में मध्य प्रदेश सरकार ने अंततः तवा नदी पर बने बाँध के जलाशय के लिए मछली पकड़ने का अधिकार मछुआरों को दे दिया। टीएमएस को अधिकार मिलने के साथ ही मछुआरों ने उचित मूल्य पर मछलियों की बिक्री के लिए एक सहकारी समिति स्थापित की। सारा माल बाज़ार तक पहुंचाना तथा वहाँ उचित मूल्य पर बिक्री की व्यवस्था करना समिति का ही काम है। मछुआरे अब पहले की तुलना में तीन गुना अधिक कमाने लगे हैं। Tawa Matsya Sangh ने जाल खरीदने तथा रखरखाव की आवश्यकता के लिए मछुआरों को ऋण देने एवं जलाशय में मछलियों के संरक्षण की भी व्यवस्था की है। टीएमएस ने यह बात सिद्ध कर दी है कि लोगों को जब आजीविका का अधिकार मिलता है तो वे अच्छे प्रबंधन के गुणों का परिचय भी देते हैं। Tawa Matsya Sangh के मछुआरों को आशा है कि वे इस आंदोलन में निरंतर भाग लेकर एक दिन वे संविधान के प्रावधानों के अनुरूप अधिकार प्राप्त करेंगे। वे संविधान को एक ऐसे जीवित दस्तावेज़ के रूप में संदर्भित करते हैं जो उनके जीवन में वास्तविक अर्थ रखता है।